बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my YouTube channel. अगर आपका पीसी या लैपटॉप स्लो है तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में हम कुछ टिप्स और ट्रिक्स दिखाएंगे जिनकी मदद से आप अपने लैपटॉप को स्पीड अप कर सकते हैं। तो चलें वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपने विंडो सर्च बार पर लिखना है डिस्क क्लीनअप। अब डिस्क क्लीनअप ऐप आपके सामने शो होगी, आपने उस पर क्लिक कर देना है। वहाँ पे सी ड्राइव को सिलेक्ट करके ओके प्रेस कर देना है। यहाँ पर आप एक लिस्ट देखेंगे, सब ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें। इसमें डाउनलोड भी इंक्लूड है। अगर आपके डाउनलोड फोल्डर में कुछ इंपॉर्टेंट डाटा है तो उसको अनचेक कर दें और आप ओके प्रेस करके करें और डिलीट फाइल कंफर्म करें। ये प्रोसेस आपकी तमाम अननेसेसरी फाइल्स को डिलीट कर देगा। Second option is disable startup app. Again search for task manager and click on it. यहाँ पर फोर्थ टैब स्टार्टअप पे क्लिक करें। यहाँ पर आप ऐप्स की लिस्ट देख सकते हैं जो विंडोज़ स्टार्टअप पे ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो जाती हैं। यहाँ पर आप वन बाय वन एक ऐप को सिलेक्ट करेंगे। यहाँ राइट बॉटम कॉर्नर पे डिसेबल का बटन है, उसको क्लिक कर देंगे। अगर आपकी कोई ज़रूरी ऐप या एंटीवायरस है तो आपने उसको डिसेबल नहीं करना। यहाँ से डिसेबल करने का मतलब है कि आपकी ऐप ऑटोमेटिकली स्टार्ट नहीं होगी, लेकिन आप जब चाहें उसे स्टार्ट कर सकते हैं। ऐप्स को डिसेबल करने के बाद इस विंडो को क्लोज़ कर दें। Third option is disable extra running services. इसके लिए आपने विंडोज़ प्लस आर प्रेस करना है और एम एस कन्फिग लिख कर एंटर प्रेस कर देना है। अब एक छोटी विंडो ओपन होगी। यहाँ पर आपने इसके थर्ड टैब सर्विसेज पर जाना है। यहाँ नीचे एक ऑप्शन है हाइड ऑल माइक्रोसॉफ्ट सर्विसेज, इसको चेक कर देना है। अब सिवाय एंटीवायरस के सर्विसेज के बाकी तमाम सर्विसेज को अनचेक कर देना है। अगेन अगर कोई ज़रूरी प्रोग्राम या स्टार्टअप सर्विसेज हैं तो उसको अनचेक ना करें। स्टार्टअप और सर्विसेज को डिसेबल करने से आपकी ऐप पे कोई इफ़ेक्ट नहीं होगा, आप जब चाहें इन्हें रन कर सकते हैं। अनचेक करने के बाद आपने अप्लाई और ओके प्रेस करना है। ओके प्रेस करने के बाद विंडोज़ आपको एक मैसेज देगी कि आप अपना कंप्यूटर रिस्टार्ट कर लें। अगर आप अपना कंप्यूटर नहीं रीस्टार्ट करना चाहते तो आप बाद में भी कर सकते हैं। फोर्थ पर again Windows plus R press करना है और टेम्प लिखकर एंटर करना है। टेम्प फोल्डर आपके सामने आ जाएगा। आपने इसमें जितने भी फाइल्स हैं उसमें कंट्रोल ए प्रेस करना है और शिफ्ट डिलीट प्रेस कर देना है। ये आपसे कंफर्म करेगा। अगर आप यस प्रेस करेंगे तो आपकी तमाम फाइलें कम्प्लीटली डिलीट हो जाएंगी। अगर आपको ट्राई अगेन का मैसेज आता है तो आपने स्किप ऑल फाइल करके ओके कर देना है।
अब आप इस विंडो को क्लोज़ कर देंगे। जिन फाइल्स को वो डिलीट नहीं करता वो इन प्रोसेस है और जिनको वो डिलीट कर देगा वो बाकी सारी एक्स्ट्रा हैं। नंबर फाइव पर अगेन विंडोज़ आर प्रेस करना है और परसेंटेज टेम्प परसेंटेज लिखकर एंटर प्रेस करना है। यहाँ भी सेम प्रोसेस करना है, मतलब ऑल फाइल्स डिलीट कर देनी है और अगर आपको ट्राई अगेन का मैसेज आता है तो स्किप ऑल कर देना है और क्लोज कर देनी है विंडो। सिक्स्थ ट्रिक में आपने दिस पीसी सर्च करना है और दिस पीसी पर राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज़ पे क्लिक करना है। यहाँ आपने एडवांस सिस्टम सेटिंग्स को चूज़ करना है और यहाँ पहली ऑप्शन परफॉर्मेंस पर आपने सेटिंग पे क्लिक करना है। अब आपने third option adjust for best performance पर क्लिक कर देना है और लास्ट थ्री ऑप्शन को चेक कर देना है। ये करने के बाद आपने अप्लाई करके सेकंड टैब एडवांस पर जाना है और चेंज का बटन प्रेस करना है। यहाँ सबसे ऊपर ऑटोमेटिकली मैनेज पेजिंग फाइल को अनचेक कर देना है और कस्टम साइज़ पर क्लिक करके आपने सी ड्राइव के अलावा कोई दूसरी ड्राइव चूज़ करनी है जिसमें काफ़ी स्पेस अवेलेबल हो। इस प्रोसेस से आपकी पेजिंग फाइल सी ड्राइव से दूसरी ड्राइव में शिफ्ट हो जाएगी और आपके सिस्टम की परफॉर्मेंस बेहतर हो जाएगी। इनिशियल साइज़ आपने पीसी की रैम का डबल कर देना है। जैसे हमारे पास लैपटॉप में एट जी बी रैम है और हमने initial size sixteen thousand M B कर दिया है और maximum size eight G B का third mean twenty four thousand M B कर दिया है। ये करने के बाद आपने सेट का बटन प्रेस करना है और इसके बाद आपने दोबारा सी ड्राइव को सिलेक्ट करना है। सी ड्राइव को सिलेक्ट करके इनिशियल साइज़ ज़ीरो और मैक्सिमम साइज़ ज़ीरो कर देना है और सेट का बटन प्रेस कर देना है। यहाँ आपको एक वार्निंग रिसीव होगी, आपने येस कर, कर देना है। इस प्रोसेस के बाद आपको रीस्टार्ट का मैसेज रिसीव होगा और आप ओके या येस प्रेस करके सिस्टम रीस्टार्ट कर लें। सेवन्थ ट्रिक पर आपने एनी पीसी या लैपटॉप से तमाम अननेसेसरी प्रोग्राम्स को अनइंस्टॉल करना है। इसके लिए आप विंडोज़ प्लस आर प्रेस करेंगे और एपविज डॉट सी पी एल लिख कर एंटर करेंगे। यहाँ आपके पास इंस्टॉल प्रोग्राम की लिस्ट आएगी। अनइंस्टॉल करने का तरीका आप वीडियो में देख सकते हैं। जितने भी अननेसेसरी प्रोग्राम्स हैं उनको आप अनइंस्टॉल कर दें। एट्थ नंबर पर अगर आपके कंप्यूटर में SSD hard drive install नहीं है तो उसमें main SSD hard drive install करवा के विंडोज़ और प्रोग्राम दोबारा से इंस्टॉल कर लें या करवा लें।
SSD और Sata Speed Comparison देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक दिया गया है, आप देख सकते हैं। तो hope you will like this video and take advantage from our video and apply these tricks to make your window faster. अगर आपको मेरी वीडियो में किसी भी चीज़ की समझ नहीं आई तो you please feel free to ask in comment section. Thanks for watching this video. Please like and subscribe the channel.